चाले होना कोई गंभीर समस्या नहीं, ये आम बात है, हर व्यक्ति को कभी न कभी जीब या मू में चाले निकल ही आते हैं, वैसे तो चाले साथ से दस दिन के अंदर ठीक हो जाते हैं, लेकिन फिर भी इनकी वज़ा से खाना खाने में देकत और दर्द का सामना करना पड़ता है, आपको बता दें कि आज हम कुछ घरेलू नुसके बताएंगे, जिनकी मदद से आप चीब पर हुए चालो का इलाज कर सकते हैं, सबसे पहले बात करेंगे नमक के बारे में, नमक में सोडियम क्लोराइड होता है, जो चाले की दर्द और सूजन को कम करने में मदद करता ह है, इसके एंटी बेक्टेरिल गुड भी चीब पर चाले होने से संबंदित संक्रमण को दूर कर सकते हैं, एक कब गरम पानी में एक चमच नमक डाल कर मिक्स कर ले, अब इस मिश्टरंड से कुल्ला करें, आपको दिन में ऐसा कई बार करना है और इससे आपको आराम मिलेग जो अगला उपाए है, वो है वर्फ, वर्फ में दर्द निवारक और सूजन रोधी गुड होता है, ये जीब के चालो पर हो रहे दर्द और सूजन को कम करने में मदद करता है, चाले पर वर्फ का एक टुकडा रखें, जब तक बरदाश हो तब तक वो वर्फ का टुकडा रहने दे और फिर कुछ सेकंड्स के बाद इसे हटा कर दुबारा लगाएं, आपको अपने चालो में आराम मिलेगा, अगला जो पाए हैं वो है हल्दी, हल्दी सूजन और दर्द को कम करने में मदद करती है, हल्दी में थोड़ा शहद या दूद मिला कर उंगली से चाले क के उपर लगाएं, इसे कुछ मिनिट तक लगा रहने दें और फिर गुनगुने पाने से कुल्ला कर लें, इस वीडियो में फिलाल इतना ही, ऐसी ही तमाम जान कर रहे हों के लिए बोल्ड स्काय को सब्सक्राइब करना ना भूलें